बलरामपूर जिले में राप्ती नदी की बाढ़ से भारी तबाही हुई है लगभग 350 गाओं में बाढ़ का पानी घुसा है लोग छतों पर शरण लिये हैं जिनके पास पक्ते मकार नहीं है वे पडोसियों की घर पर रहने को मजबूर है लगभग 75,000 हेक्टियर धान भसल पानी में तबाह हो गई है जिले के सभी प्रमुक मार्गों पर आवागमन ठप हो गया है बलरामपूर के कोतवाली नगर तहसील परिसर बिजली घर रजिस्ट्री दफतर सहित कई मोहलों में बाढ़ का पानी घुसा है बलरामपूर, तुलसीपूर, उतरावला वा बहराईच मार्ग पर आवागमन रोग दिया क्या है बिजली घर में पानी घुसने से नगर में बिजली आपूर्ती बंध कर दी गई है ग्रामेड इलाकों में लगभग 602 प्रभावित गाउं में बिजली आपूर्ती पिछली तीन दिनों से बंध है अतिसावेदन शील गाउं से लोगों को बाहर निकालने का काम शुडू हो गया है श्रीदत गंज के ग्राम चंदापूर के पास बने बांध का लगभग 150 मीटर भाग कट गया है नदी के कटान से बांध का काफी हिस्सा कटता चा रहा है बांध के कटने से दर्चनों गाउं में बाढ़ का पानी घुस गया है हालातों की गंभीरता को देखते हुए जिलाधिकारी डॉक्टर महेंदर कुमार ने कटान प्रभावित बाढ़ ग्रस गाउं का रविवार को निरिक्षण किया कटान से प्रभावित ग्रामीडों के लिए ततकार रहतकार शुरू करने का निर्देश भी दिया इस बार बाढ़ ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये है नगर के श्याम बिहार कॉलोनी पहल वारा सिविल लाइन परिवाह निगंब स्टैंड बिचली घर अचलापूर वार्ड कोतवाली नगर तहसील परिसर रजिस्ट्री दफ्तर पुरानी बाजार टीटू सिनेमा विज पूरो राजमंत्री डॉक्लर एस्पी यादव के घर में पानी घुसा है श्याम बिहार कॉलोनी में लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने का काम शुडू हो गया है खमावावा निबकावने वार्ड का रास्ता बंध हो गया है बौध परिपत अंतरगत तुलसेपूर मार विस्तिते चुंगी नाका के निकट सडक पर चार फीट पानी बह रहा है